देखो यंग फैंस जो भी हैं, मेरे को ये बताओ, जैसे ब्रॉन ब्रेकर जब आता है तो वो लोग ऐसे करते होंगे क्या घर पे अपने बैठ के who, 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 who. <laughs> क्या करता है यार वो, जो भी ब्रॉन ब्रेकर की जो बार्क है वो ट्राई करते हो कि नहीं? I am pretty much sure अगर आपके घर में ऐसा सीन है कि यार wwe नहीं देख सकते, नहीं देख सकते, और अगर आपने ये कर दिया तो, तो डेफिनेटली आपका कैंसिल ही हो जाएगा देखना। तो यस, तो मैं चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड, मैं हूं 3dxchetan और आज हम बात करने वाले wrestlemania 40 में ऐसे decisions के बारे में जो कि worst यानी कि बेकार साबित हो सकते हैं wwe के लिए, हमारे लिए, क्या पता। खैर काफ़ी सारे पॉइंटर्स रहेंगे, रिव्यू करने वाले हैं। आर्टिकल का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, दो तीन चीज़ें हम छोड़ देंगे, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो। लेकिन उसके बीच में कमेंट्स भी लेते रहेंगे, जैसे कि सबसे पहले काय प्ले ने लिखा है कि outro song link please. Bro outro का कोई लिंक नहीं है because वो एआई से बना है, और जब एआई बनाता है तो पता नहीं उसका लिंक विंक कुछ नहीं होता, जितना है उतना वो फुल वही है। <laughs> सबसे पहले इन्होंने लिखा है कि Jade Cargill loses her first singles match, पहला सिंगल्स मैच जो कि हम लोग अज्यूम कर रहे हैं कि हमें wrestlemania में देखने को मिलेगा। एंड इट्स गुड दैट उन्होंने Bianca Belair and Jade Cargill का फोटो उसमें लगाया है, because जिस तरीके से इनका फेस ऑफ देखने को मिला था रॉयल रंबल, वुमेन्स वाले रॉयल रंबल में, और स्पेशली वो रॉयल रंबल इतना अच्छा था वुमेन्स की तरफ से, उसमें ऐसे मोमेंट्स देखने को मिले थे। अब यहाँ पे पता है wwe के पास बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, and I like this, I like this, क्योंकि यहाँ पर दो ऐसी स्टार्स हैं जिनको, जिनको हार, हारते देखने बड़ा वियर्ड होगा। पहली बात तो बियांका बेलेयर के पास चैंपियनशिप क्यों नहीं है, हैं? इतना टाइम हो गया बियांका बेलेयर के पास चैंपियनशिप अब तक तो दिख जानी चाहिए थी, क्योंकि बियांका बेलेयर तो हमें पता है ना कैसी टाइप की बंदी थी, उसके बारे में रूमर्स भी आते थे कि कहीं वो roman reigns को ना हरा दे चैंपियनशिप के लिए, इतना मुश्किल होता था उसको हराना। बट बियांका बेलेयर अगर Jade Cargill के साथ जाती है वन ऑन वन में, मैं सही में बता रहा हूँ, लाइक स्टोरी असाइड, क्या पता, क्या पता वो बहुत अच्छी टक्कर दे दे बेली वर्सेस इयो स्काई के मैच को। बट खैर वो अभी मुद्दा नहीं है, मुद्दा ये है कि Jade, Jade Cargill अगर पहला मैच हार गई तो हार गई तो क्या हो गया, ऑल एलीट wrestling से तो आई है, हैं, हरा तो सकते ही हैं। अब अगर जीत गई तो फिर ऐसा लगेगा कि यार ऑल एलीट wrestling जीत गई, और चांसेस मेरे को लग रहा है जीतने के ज़्यादा है। So it is very weird situation. But all elite wrestling का भी कहना अब बेकार ही बात होगी, because अब नहीं है वो, क्योंकि जितना ऑल एलीट wrestling ने बिल्ड करना था उससे लाख गुना ज़्यादा ऑलरेडी वो बिल्ड हो चुकी है। So there is no all elite wrestling thing now left. Anyways, उसके अलावा उन्होंने लिखा है कि Gunther retains the intercontinental championship. भाई मैं बता रहा हूँ, gunther ने जिस तरीके का रिकॉर्ड बना रखा है, नंबर 1 पे पहुंच चुका है लॉन्गेस्ट रेन्स में, और जितना भी सब कुछ ले लो, gunther ने बहुत प्रेस्टिजियस बना दिया उस चैंपियनशिप को, और ये बहुत सही बात है, मैं इसके बिल्कुल फेवर में हूँ। As much as I love Gunther, I want to see a new champion, not because मैं बोर हो चुका हूँ gunther से, बट because क्या मजा आएगा gunther को हारते हुए देखने में, है। मैं बस, मैं बस इसीलिए गुस्से में हूँ because gunther ने मेरे को डांटा था एक लाइव इवेंट में। No, not, not just that, it would be interesting to see कि gunther Loss के बाद कैसा रिएक्ट करने वाला है। एस, और, और ये मेरे को लगता है कि gunther काफ़ी अंडररेटेड दिख रहा है इन टर्म्स ऑफ, जिस तरीके से हम roman reigns को बोले जाते हैं यार इसे कोई हरा नहीं सकता, इसे कोई हरा नहीं रहा, भाई gunther को भी कोई नहीं हरा रहा है, वो भी मिड कार्ड में इतना अच्छा डोमिनेशन दे रहा है, उसको भी फिर तुम्हें उतना अच्छा सपोर्ट करना चाहिए। और क्या पता ये wrestlemania वो वाली wrestlemania बन जाए जहां पर दोनों के दोनों चैंपियनशिप्स हार जाएं, लाइक roman reigns भी और gunther भी। खैर ये तो मैं दोनों बात कर रहा हूँ। इस बार की wrestlemania ऐसी लग रही है कि सारे चैंपियंस चेंज हो सकते हैं, जैसे कि gunther की टाइटल जा सकती है, टैग टाइटल्स जा सकती है, roman reigns की टाइटल जा सकती है, वुमेन्स की टाइटल जा सकती है। हर चैंपियनशिप ऐसा लग रहा है कि इस बार हैंड्स चेंज करने वाली है। और wwe इतनी शातिर है, क्या पता ये वो wrestlemania बन जाए जहां पर एक भी टाइटल चेंज ना हो। <laughs> सो या मैं इसमें बिल्कुल इसके फॉर में हूँ। I really want Gunther to lose the championship. कोई भी जीते भाई, चैड गेबल अगर जीत गया, मैं सही में बता रहा हूँ बहुत इमोशनल मोमेंट होने वाला है अगर चैड गेबल चैंपियनशिप जीतता है तो। बीच में कमेंट भी लेते हैं फोर फोर डी एक्स मेल्जर चाचा का, someone notice that recently Paul Heyman showing more respect and interest towards the Rock, which is teasing the betrayal of Wiseman from now on. Oh यार ये तो हमेशा से होता ही है, एक मैनेजर धोखा ना दे ऐसा कैसे चलेगा, और वो भी Paul Heyman. <laughs> अच्छा ये इंटरेस्टिंग है, अगर Roman Reigns as baby face जा रहा है तो बिग चांस कि रॉक के पास Paul Heyman आ जाए, और अगर रॉक के पास Paul Heyman आ गया तो ये सिनेरियो देखने में कैसा लगेगा यार। और पहली बात तो पॉल रॉक के पास क्यों जा रहा है bro? Brock and Rock are two different बंदे। <laughs> आप रॉक को ब्रॉक से कंफ्यूज मत करो, I don't know. But हाँ, Paul Heyman जिस तरीके से रॉक की तरफ देख भी रहा था, मेरे को लग रहा है कि शायद से सिर्फ the rock ही नहीं बल्कि Paul Heyman भी मिलके roman reigns को हरवाने में शामिल हो। और जिस तरीके से the rock ने वो स्टिपुलेशन दी है ना, मेरे को तो लग रहा है उसके फायदे में ही है। Because let's just say कि अगर कोडी रोड्स जीतता है, अगर कोडी रोड्स की टीम जीतती है और फिर वो जाता है wrestlemania में और कोडी रोड्स वहां पर हरा देता है, तो भी रॉक का फायदा है क्योंकि roman reigns हार गया। मतलब अभी तो आपको ऐसा लग रहा होगा नहीं ऐसे कैसे फायदा है, दोनों भाई हैं। नहीं है यार, नहीं है, मत मानो या मत मानो, लेकिन रॉक के और रोमन के बीच में जो दरार है वो वो क्लियरली विजिबल हो चुकी है। रॉक कितना ही हाइड करने की कोशिश करे, लेकिन roman reigns ने तो दिखाई दिया दरार भाई। एनीवेज, अगला worst डिसीजन कि Damian Priest अभी भी money in the bank winner रहे wrestlemania के बाद। यार दुनिया इधर की इधर हो जाएगी, लेकिन Damian Priest को पता नहीं चलेगा जिंदगी में कि कैश इन कैसे करना है। यार ये कैश इन का सीन मेरे को पता है कैसा लग रहा है कि Damian Priest जो है सेथ रॉलिंस के ऊपर टैग टीम मैच में अगर कैश इन कर दे तो, मतलब टैग टीम मैच ओवर हुआ एंड then Seth Rollins के ऊपर कैश इन हो गया। खैर अगर ये भी नहीं होता तो Seth Rollins versus Drew McIntyre का मैच मेरे को लग रहा है नाइट टू के main event, main event करो नाइट टू में डाल देंगे ये, और अगर ऐसा है तो, तो वहां पर भी कैश इन कर सकता है। बट जिस तरीके से Damian Priest के ऊपर ये लोग ट्रस्ट दिखा रहे हैं, मेरे को तो नहीं लगता wrestlemania छोड़ो कि वो कहीं और भी कैश इन कर पाएगा। हमें एक टाइम के बाद आगे ऑस्टिन थ्योरी के लिए ऐसा लग रहा था ना कि अबे इस बंदे के साथ हमेशा झंड क्यों होती है, ये कभी कैश इन कर पाएगा भी नहीं। उससे ज़्यादा बुरा हमें Damian Priest के लिए लगना चाहिए। अगला मनी इन द बैंक आने को है और इस बंदे को पता ही नहीं है कि कैश इन कैसे करना होता। भाई जल्दी कुछ सोच ले यार, ऐसा कैसे।
ऑब्वियसली ये worst डिसीजन होगा अगर कैश इन नहीं हो पाता है तो। तो और जिस तरीके से चैंपियंस हैं, भूल जाओ, मेरे को तो लग रहा है इसका, इसका ब्रीफ केस जो है टूटने वाला है, कहीं कोई नदी में फेंकने वाला है, पक्की बात है। अगला worst उन्होंने लिखा है कि LA knight को उसका wrestlemania मोमेंट ना मिले तो यार ये देखो LA knight को मिलेगा जरूर, obviously LA Knight versus AJ Styles match obviously दिख ही रहा है। अब wrestlemania मोमेंट यानी कि आप कह रहे हो कि aj styles को हरा दे, मेरे को aj styles के लिए बहुत बुरा लगा। अभी लास्ट दिसंबर के आसपास aj styles ने रिटर्न किया, उसके बाद से हमें aj styles की ग्रोथ देखने को मिलनी चाहिए थी ना, what we saw AJ Styles का डाउनफॉल। मेरे को तो लग रहा है कि ओसी के साथ जब आया था, अभी रिसेंट वाला जो रन था ओसी वाला, वो ज़्यादा बेटर था कंपेयर टू this जो कि अब aj styles के साथ हुआ। ना तो बेचारा रॉयल रंबल में शाइन कर पाया, ना कि ना ही उसके बाद कर पाया, और शाइन करा भी कैसे, ऐसे कि LA knight से हारने को मिल रहा है। So it is bad man for AJ Styles, but LA Knight के फैंस तो ऑब्वियसली खुश होंगे यार। अगला इन्होंने रखा है कि oh yes obviously the Rock is added to Roman Reigns versus Cody Rhodes. देखो इसके तो चांसेस जीरो ही लग रहे हैं मेरे को, क्योंकि चैम्प, अ, the rock ने जिस तरीके से स्टिपुलेशन रखी है कि रोमन एंड कोडी में मैं नहीं आऊँगा, कोई भी नहीं आएगा अगर हम हारते हैं तो, तो उसने कभी भी ऐसी स्टिपुलेशन नहीं रखी कि मैं ऐड हो जाऊँगा। So I don't see a possibility कि ऐसा कुछ होने वाला है। हाउएवर द फैक्ट कि ये जो चीज़ है ये worst हो सकती है is absolutely true. Cody Rhodes को अगर हारना भी है तो मैं चाहूँगा कि वन ऑन वन में हारे, जीतना भी है तो मैं चाहूँगा कि वन ऑन वन में जीते। The rock का जितना बिजनेस है I think वो टैग टीम मैच तक ही है, उसके अलावा ट्रिपल थ्रेट बनाना तो बहुत बेकार लगेगा, unless the Rock can convince me कि मैं इस ट्रिपल थ्रेट में डिजर्व करता हूँ। Convince me and will accept you. And final इन्होंने <laughs> फाइनल तो फेवरेट है भाई, final is like destiny, like tattoo करवा लो, हो सकता है कि ये सच हो, because Roman Reigns retains. अगर roman reigns ने रिटेन किया तो अपेरेंटली ये worst डिसीजन होगा। हाँ कितना हो गया WrestleMania two twenty, sorry thirty seven, thirty eight, thirty nine and now forty. Wow, लगातार चौथी साल roman reigns टाइटल रिटेन कर सकता है। That is absolutely insane. मेरे को लगता है कि हाँ हम कुछ भी कर ले, अगर roman reigns ने टाइटल रिटेन भी कर ली तो भी हमें एक्सेप्ट ही करना पड़ेगा, no matter what you want to say. हम कितना ही हेट कर ले, जितना हेट करोगे roman reigns का फायदा है। तो इसीलिए यहाँ पर ये कहना कि ये worst होगा या बेस्ट होगा, क्या ही बोले। चार साल से roman reigns ही टाइटल जीत रहा है और wwe का तो बेस्ट चल रहा है, तो इस पे हम कैसे बोलें। हाँ कोडी रोड्स के लिए बुरा होगा, कोडी रोड्स मेरे को लगता है कि शायद वो रो भी दे, इस बार रो देगा, इस बार बहुत हो गया। हमेशा बेचारे को माइक्रोफोन पे मौका नहीं मिल पाया, लेकिन इस बार बैठ के पक्का रोएगा, देखना, शर्त लगा लो। <laughs> एनीवेज, ये कमेंट्स में लिखकर बताना अगर roman reigns ने टाइटल जीती, what would be your reaction. And finally comment एक और है, सक्षम शर्मा ने लिखा है कि let me put it this way, night one में ब्लड लाइन जीतती है, ओ वाओ इंटरेस्टिंग। नाइट टू में anything goes match, Rock interfere करता है, रॉक बॉटम हिट करने की कोशिश करता है कोडी पर, but then glass shatter, Stone Cold Steve Austin comes, which means कि नेक्स्ट ईयर हमें रोमन वर्सेस रॉक नहीं, हमें मिलेगा Austin versus Rock once more. Oh wow, who would have thought. Like जो बूढ़े लोग होंगे वो तो बेचारे बेड पे लेटे लेटे भी, अरे रॉक वर्सेस ऑस्टिन, मैं ये क्या हो रहा है, मेरे को उठा लो भगवान, अभी भी लड़े जा रहे हैं ये लोग। वो तो पागल ही हो जाएंगे कि यार ये क्या, क्या है इनके अंदर, कौन सा ये दवाई खा रहे हैं जो इतनी अभी तक ताकत है। एनीवेज, कमेंट्स में लिखकर बताना अपने thoughts regarding that Roman Reigns thing. What do you think कि अगर वो टाइटल जीतता है, रिटेन रखता है, तो आपके क्या रिएक्शन होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
Wrestling fan, हाँ, ट्राइबल चीफ मेरी जान, बट वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करके मान। और ये कोई तो बंदा यार है, एजे भी पुराना प्यार है, और से है बड़ा पंगा, करता मैं टोनी को नंगा। 3dxchetan, आपका wrestling fan, 3dxchetan, 3dxchetan, आपका wrestling friend, 3dxchetan, आपका wrestling friend, 3dxchetan.